आ, मैं प्रोफेसर साहब आपसे एक दो चीज़ें समझना चाहूँगा क्योंकि मैं बार बार मुझे लगता है कि आपका एक विजन एक शिक्षक का विजन होता है तो आप उसकी और चीज़ें भी आयाम देख लेते हैं। अब मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूँ जो प्रशांत जी ने कहा वो दूसरे शब्दों में बहुत से लोग हम सब लोग कह रहे हैं कि तोते की जान राजा की जान तो तोते में है। तो वो तो साफ़ हो रहा है जब ये कह रहे हैं कि अगर अडानी जी कहीं से अफेक्टेड होते हैं तो बीजेपी अफेक्टेड होगी। मैं थोड़ा एक चीज़ आपसे समझना चाहूँगा, अगर दर्शकों को भी याद दिला दूँ, ममता बनर्जी का वेस्ट बंगाल की पॉलिटिक्स पे सत्ता पे पहुँचने का रास्ता टाटा सिंगूर के रास्ते से था जब उन्होंने टाटा को वहाँ से भगाया था। इसको भी एक तरह से देखा जा सकता है। तो ममता बनर्जी जानती है कि वो वो इंडस्ट्री को भगाने के बाद भी आम जन के साथ अपने को जोड़ लेती हैं मा, माटी के साथ और जो लोकल उसके साथ जोड़ लेती हैं और उनको कोई दिक्कत नहीं होती है। अडानी भी क्या इस इस समय वैसा ही इशू हो गए हैं कि अगर वो अडानी को भगाती हैं तो नेता कोई भी हो, नेता हमारे थोड़े प्रधानमंत्री जी तो केवल वोट की दृष्टि से चश्मे से देखते हैं, लेकिन ममता बनर्जी भी इसका पक्ष तो देख ही रहे होंगे कि स्टेट के डेवलपमेंट में क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या नहीं पड़ेगा। तो अगर वो एक ये स्टैंड ले रही हैं, जहाँ पे फिर से नया टेंडर की बात कर रही हैं, जब एलओआई ऑलरेडी इशू हो गया है, अडानी जी को जैसा हम लोग के पास नहीं है, लेकिन वो आए नहीं है ग्लोबल बिज़नेस समिट में, मुकेश अंबानी आए हैं, ये सब लोग आए हैं, वो नहीं आए हैं। इस पे जरा आपसे समझना चाहेंगे प्रोफेसर साहब कि ममता बनर्जी ये कैलकुलेटेड रिस्क ले रही हैं या इसका वोट से ज़्यादा लेना देना है?
नहीं आनंद जी, ये दोनों चीज़ें हैं। देखिए, आपने राजा और तोते का संदर्भ लिया। मैं संदर्भ लेता हूँ कि गंगाधर ही शक्तिमान है और शक्तिमान ही गंगाधर है। ये अडानी जी का पैसा नहीं है, ये राजनीतिज्ञों का पैसा है और उन्हीं राजनीतिज्ञों का पैसा है जो अडानी जी का पैसा है। तो गंगाधर ही शक्तिमान है, शक्तिमान ही गंगाधर है। यही पीएम के फंड में पैसा जाता है और यही पैसा चुनावी बॉन्ड में जाता है और यही पैसा घूम फिर के हिंदुस्तान में वापस आता है। तो पैसा वही है, एक ही स्रोत है, एक ही लोग हैं, चाहे एक्स का पैसा हो चाहे वाई का पैसा हो। दूसरा जो मुझे लगता है ममता बनर्जी की जो स्ट्रेटेजी है और दूसरी स्ट्रेटेजी है, ये वोटों के अलावा भी एक स्ट्रेटेजी है। और ये मेरे देखिए सारे मेरे पूर्वानुमान हैं, ये मेरे गैसेज हैं, मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है। मुझे ऐसा लगता है जो राहुल गांधी ने अपनी टोन दिखाई है, और अगर मैं राहुल गांधी का सलाहकार होता, जो मैं नहीं हूँ, अगर मैं होता तो उनसे कहता कि इंडिया गवर्नमेंट की अगर सरकार आती है मई 2024 में, पहला काम पहले दिन होना चाहिए अडानी को दी गई सारी संपत्तियों का नेशनलाइजेशन हो, वो नेशनलाइज की जाएँ। ये मैं उनको राय देता। और फिर मैं मानता कि जैसे इंदिरा गांधी ने प्रिवी पर्स बंद किया था और जिस प्रकार से बैंकों का नेशनलाइजेशन किया था, उसके बाद पॉपुलैरिटी इंदिरा गांधी की बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। क्योंकि देखिए हिंदुस्तानी मानस में एक चीज पैठ कर गई है, कि आज बेरोजगारी इसलिए है, आज सरकारी नौकरियाँ इसलिए नहीं मिलती, आज अग्निवीर योजना इसलिए है, आज किसान को एमएसपी इसलिए नहीं मिलता कि अडानी जी को पैसा देना है या अडानी जी को देना है, या मैंने जैसे आपको बताया वही है, पैसा दोनों एक ही स्रोत है। तो अब मुश्किल क्या है कि आपको जो स्ट्रेटेजी बनानी है, अगर मैं पॉलिटिशियन होता, जो मैं नहीं हूँ, मेरे को किसी राजनीतिज्ञ से कोई लेना देना नहीं, लेकिन अगर मैं पॉलिटिशियन होता तो मैं छह महीने के लिए स्ट्रेटेजी बनाता या अगले दस साल के लिए स्ट्रेटेजी बनाता। तो मेरे ख्याल से ममता बनर्जी स्ट्रेटेजी बना रही है साढ़े नौ साल की, ये छह महीने की स्ट्रेटेजी नहीं बना रही है। क्योंकि देखिए राहुल गांधी ने भी कहा इंडस्ट्रियलाइजेशन से किसी को कोई परेशानी नहीं है, लेकिन हमें इस बात से परेशानी है कि देश की सारी संपत्ति अडानी जी जो 2013 में एक छोटे से उद्योगपति थे, आज वो विश्व के इतने बड़े, क्योंकि सारी सरकारी संपत्तियाँ उनको दे दी गई, बंदरगाह, सारे रेलवे, सारे हवाई, मतलब दुनिया भर की, आप you take the name and the properties, अब अंबानी जी को भी इतनी नहीं दी गई, टाटा और टाटा जी को चलिए एयर इंडिया दे दिया गया, लेकिन बाकी किसी को इतना लाभ नहीं मिला जितना अडानी जी को मिला। तो ममता बनर्जी ये जानती हैं कि अगली सरकार के निशाने पे अडानी जी होंगे। तो ये छह महीने अगर आपने मान लीजिए कोई उनसे अरेंजमेंट कर लिया और छह महीने के बाद भुगतना पड़ा, क्योंकि वो सब भुगतेंगे जिन्होंने अरेंजमेंट किए हैं। और ये जितना एसबीआई से और एलआईसी से पैसा लगाया गया है, जब बत्तीस सौ रुपए का एफपीओ का प्राइस था और सत्रह सौ रुपए सेकेंडरी मार्केट में प्राइस था, उस समय एसबीआई और एलआईसी ने बत्तीस सौ रुपए में अप्लाई किया था। बाद में दूसरी बात है कि उसको कैंसिल कर दिया गया। ये सब चीजों की जाँच होगी और जब जाँच होगी तो ये जितने भी अंडरस्टैंडिंग्स होंगी इनकी भी पोल खुलेगी। तो मेरे ख्याल से ममता बनर्जी, क्योंकि जो माना जाता है कि बंगाली और गुजराती दोनों बड़े बुद्धिमान होते हैं, तो गुजराती भी अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग कर रहे हैं और बंगाली भी। तो जो बंगाल की बुद्धि ये कह रही है कि हमें लॉन्गेस्ट लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी भी सोचना चाहिए, शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी में नहीं सोचना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि ममता बनर्जी जो कर रही हैं वो एक लॉन्ग टर्म अपने विजन के हिसाब से कर रही हैं कि मई 2024 के बाद जब गाज गिरेगी तो जो जो इसमें संलिप्त होंगे उनको परेशानी होगी, इसलिए अपने हाथ बचा के चल रही हैं।
मैं स्वामी साहब आपसे जरा एक दो चीज़ें बहुत बेसिक सी समझना चाह रहा हूँ। मैं इसलिए क्योंकि ये अडानी जी की तो बात चल रही है, लेकिन दर्शकों को भी एक चीज़ थोड़ा समझ, समझने की ज़रूरत है। जैसे अभी राजस्थान में इलेक्शन है, वहाँ पे एक ईआरसीपी प्रोजेक्ट है, ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट। वो उन लोग कहते हैं कि अगर वो प्रोजेक्ट नेशनल प्रोजेक्ट हो जाता, सेंट्रल गवर्नमेंट उसको एड कर देती, तो राजस्थान की बहुत तस्वीर बदल सकती थी। रेन वाटर जो है उसको वो कैप्चर करते, पानी पीने के पानी के लिए भी और इरिगेशन के लिए भी। जैसे इंदिरा कैनाल प्रोजेक्ट जो आया है राजस्थान में, उसने राजस्थान में कोई सोच नहीं सकता था कि वहाँ कभी खेती होगी और इतने बड़े स्केल पे होगी।
उसी तरह से जैसे बिहार बहुत सालों से ये सुनते हैं और हमने आपने भी मोदी जी को सुना था, कितने का पैकेज दें? बोलो, एक लाख, दो लाख, वो वो स्पीच सबको याद है। ये मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि ये किसी को भी समझ में आता है कि अगर आज आप बिहार, उत्तर प्रदेश, इन जगहों पे इसको, इसका प्रोग्रेस नहीं होगी, इसका डेवलपमेंट नहीं होगा तो पूरा देश कहीं आप बिठाया रहे हैं। अगर इस ईआरसीपी नहीं बनेगी तो वो राजस्थानी की बात नहीं है, वो पूरे देश में कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट पड़ेगा। मैं थोड़ा एक आपसे इस पे भी समझना चाह रहा हूँ कि ये लार्जर इंटरेस्ट है, ताजपुर का अगर पोर्ट ठीक से बनता है तो वो थोड़ा रिलैक्स करेगा दूसरे पोर्ट के भी। एक एक ये बात, दूसरा एक बहुत संक्षिप्त टिप्पणी आउट ऑफ़ कोर्स थोड़ा पूछ रहा हूँ। ये मुझे अजीब सा लगा जो कल इजराइल ने LET को पंद्रह साल बाद उन्होंने उसको घोषित किया है कि भाई ये तो वो है ये आतंकवादी संस्था है, पंद्रह साल बाद। आ, मतलब नवंबर 2008 में LET का मुंबई अटैक हुआ था, पंद्रह साल लगे इजराइल को ये समझने में, ये घोषित करने में कि वो है, और वो तुरंत चाह रहा है कि बस उसने कल हम लोग हमास को आतंकवादी संस्था कहते, दोनों आतंकवादी हैं, ये सब ठीक है, लेकिन आप पंद्रह साल लेते हैं और आप हमसे चाहते हैं कि हम दो दिन के अंदर आपके उसमें तुरंत, और देखिएगा हिंदुस्तान भी उसमें दौड़ के करेगा अभी। मैं उस पर भी आउट ऑफ़ कोर्स वाले उस पर भी आपकी एक टिप्पणी चाहूँगा, लेकिन उससे पहले जो ये विकास वाले चीजें होती हैं, Bihar special status project, ERCP, इस तरह के प्रोजेक्ट में सरकार क्यों कोताही करती है?
देखिए आनंद जी, मुझे ऐसा लगता है, देखिए मोदी जी का सोचने का तरीका और बाकी राजनीतिज्ञों का सोचने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है। ये शिकायत हम लोगों को अटल जी से या एच डी देवेगौड़ा से या गुजराल साहब से कभी नहीं रही। मोदी जी असल में बेसिकली सोचते हैं एक गुजरात के नेता की तरह। असल में वो नेता है गुजरात के, तो वो अपना भविष्य भी शायद तराशते हैं कि अगर दिल्ली से जाना हुआ तो चीफ मिनिस्टर गुजरात तो उनका पद जो है बरकरार रहेगा। He doesn't think like a national leader. Maharashtra के प्रोजेक्ट्स अपने अंदर बुलाना, गुजरात के अंदर सारा इंडस्ट्रियलाइजेशन करना, वहाँ के लोगों को रोज़गार दिलाना, आपको तो पता ही होगा राजस्थान और मध्य प्रदेश के लोग गुजरात जाते हैं नौकरी करने, क्योंकि आप इंडस्ट्रियलाइजेशन, आप उत्तर प्रदेश वालों को आपने फंसा दिया मंदिर मस्जिद में, और गुजरात में आप ये सब मुद्दे नहीं उठाते। वहाँ पे जो चाहते हैं हम लोग, हम चाहते हैं कि देश के इंडस्ट्रियलाइजेशन जो बेसिक मुद्दे हैं उन पे डिस्कशन हो, वो वहाँ गुजरात में नहीं करना चाहते। वहाँ पे वो केवल विकास की बात करते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर वहाँ पे सबको रोज़गार मिलेगा तो अल्टीमेटली देखिए भूख जो है बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है, लेकिन बिहार उत्तर प्रदेश के लोग विद्रोह न करें इसलिए उनको मंदिर में फंसा दिया, उनको हिंदू मुसलमान में फंसा दिया, अपने यहाँ उन्होंने इंडस्ट्रियलाइजेशन कर दिया। दूसरा प्रश्न जो आपने पूछा, जो ये इजराइल का मसला है, देखिए वास्तविकता में हमारी भी इतनी ढुलमुल नीति है। प्रधानमंत्री कुछ कहते हैं, विदेश मंत्रालय कुछ कहता है, पहली बार एब्सटेन करते हैं, दूसरी बार हम जो है पैलेस्टीन के समर्थन में अपना वोट दे देते हैं।
हमारा जो विदेश नीति है, हमारी जो आर्थिक नीति है, और एक अगर एक मिनट की अनुमति आप मुझे दें, जो प्रशांत जी से आपने पूछा था, क्या अडानी जी पे अगर ये वज्र गिरा तो क्या देश की जीडीपी गिरेगी? मैं मानता हूँ कि अगर अडानी जी को उनकी संपत्तियों को नेशनलाइज कर दिया गया, देश की जीडीपी बढ़ेगी। पिछले नौ साल में सरकारी नौकरियाँ नहीं दी गई हैं केवल इसलिए कि सारे के सारे संस्थान अगर आप अडानी जी को दे देंगे, अडानी जी का टर्नओवर देखिए, उनका मार्केट कैपिटलाइजेशन देखिए और उनके यहाँ रोज़गार प्राप्त हुए लोगों को देखिए। <coughs> तो प्रश्न यह है कि जब कंपटीशन नहीं होगा, जब एकाधिकार हो जाएगा, जब ऑटो, देखिए ये चलती है, ये जो पूंजीवादी व्यवस्था है, ये अमेरिका, यूरोप जैसे देशों में चल सकती है जहाँ पे जनसंख्या कम है। हमारे देश में अल्टीमेटली कंपटीशन, इसलिए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने मिक्स्ड इकोनॉमी का कंसेप्ट दिया था। पब्लिक सेक्टर भी होगा, प्राइवेट सेक्टर भी होगा, आपस में कंपटीशन होगा, प्राइसेस भी कंट्रोल होंगे, नौकरियाँ भी मिलेंगी, वेलफेयर सोसाइटी बनेगी। अब सब कुछ प्राइवेटाइज आप कर रहे हैं तो उसमें नौकरियाँ भी हमारे बच्चों को नहीं मिल रही हैं। जब बच्चों को नौकरी नहीं मिलेगी, उनके पास परचेजिंग पावर नहीं होगी, तो ये जो देश की इंडस्ट्री है कैसे सर्वाइव करेंगी? तो इकोनॉमिक मॉडल इन्होंने बर्बाद कर दिया, जो विदेश पॉलिसी है उसको बर्बाद कर दिया, सामाजिक समरसता है उसको बर्बाद कर दिया। तो मेरे ख्याल से उनको देश की जो अलग अलग देश की विविधताएँ हैं और उनकी जो आवश्यकताएँ हैं उसका न तो वो जानना चाहते हैं, वरना अमित शाह जी कर्नाटका में जाके अमूल की बात करते क्या, नंदिनी की बात पीछे करते क्या? तो इसका मतलब यह है उनको किसी प्रदेश से कोई लेना देना नहीं है। Ultimately they will land up at Gujarat और वहाँ पे जाके अपना मुख्यमंत्री पद संभालेंगे और अगली बार फिर आ, कोई दूसरा नेता जो है वो देश की राजगद्दी संभालेगा।